तो जो uv marble sheet हैं या polygranite sheets जो हैं, उनका एक ट्रेंड सा चल चुका है, लोग अपनी दीवारों पे लगवा रहे हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे उसको लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए, कहाँ आप उसमें पैसे बचा सकते हो और कहाँ आपको नहीं लगवाना है, क्योंकि हर चीज़ की हर चीज़ की अच्छी बातें भी होती हैं और बुरी बातें भी होती हैं, वो दोनों चीज़ें मैं बताऊंगा। पहले ट्रेंड था पीवीसी पैनल्स का, पीवीसी पैनल काफ़ी लोग अपनी दीवारों पे लगवा रहे थे। तो हम दोनों की बात भी करेंगे कि पीवीसी पैनल सही है, uv marble sheet सही है। अगर हमें पीवीसी पैनल लगवाने हैं कहाँ लगवाने चाहिए, uv marble sheet कहाँ लगवानी चाहिए, दोनों में, क्योंकि दोनों वॉल के लिए है और काफ़ी अच्छे पैटर्न दोनों में आते हैं, दोनों दिखते हैं। तो काफ़ी चीज़ें बात करेंगे, कहाँ लगाएं, रेट, लाइफ, सस्ता कहाँ से मिलेगा। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं, मार्बल uv marble sheet से शुरू करूंगा, फिर आगे डिफरेंस पे जाएंगे। सबसे पहले बता दूं, uv marble sheet जो है, polygranite sheets भी उन्हें बोलते हैं, और इनकी थिकनेस जो आती है एक डेढ़ एम एम से तीन एम एम तक आपको मिल जाएगी थिकनेस, मतलब मोटाई इनकी। और ये इनका एक फ़ायदा ये होता है, इनको जितना बेंड कर दो टूटते नहीं है, अच्छी चीज़ है। और दीवार पे आप इसको लगाओ, लुक एकदम प्रीमियम मिलेगी आपको। जैसे इटालियन मार्बल आपने देखे होंगे, जैसे आप दीवारें देख रहे हो, देखो लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलती है। कंपेयर करूँ पीवीसी पैनल से, पीवीसी पैनल से ज़्यादा लुक इसमें मिलती है। और काफ़ी लोगों के क्वेश्चन थे कि सर Tile लगाएं या यूवी शीट्स। देखो Tile आप वहां भी लगा सकते हो जहां सीलन होती है, डैम्पनेस होती है, पपड़ी बन जाती है, जहां बिना प्लास्टर वाली दीवार है वहां पे लगवा सकते हो। लेकिन जो uv marble sheet होती है जहां सीलन होती है कभी मत लगाना, थोड़े दिन में निकल जाएगी। जहां पपड़ी बनती है वहां भी नहीं लगेगी, जहां प्लास्टर नहीं है वहां भी नहीं लगेगी, और जहां प्लास्टर किया है और प्लास्टर आपका ऊपर नीचे है वहां भी नहीं लगेगी। प्लास्टर एकदम स्मूथ चाहिए, इससे अच्छा कि पुट्टी उस पर होगी तो वो अच्छे से चिपकेगी, नहीं तो वहां भी दिक्कत रहती है, क्योंकि इसको पूरा प्लेन सरफेस चाहिए होता है। और Tile में क्या होता है, प्लेन सरफेस नहीं भी होगा तब भी लगवा सकते हो। फिर हम बात करते हैं uv marble sheet का जो खर्चा आपको पड़ता है इस समय। खर्चा इस समय पड़ता है 120 रुपया पर स्क्वायर फीट पकड़ के चलो, मतलब 110 में भी मिल जाएगा, लेकिन अच्छी क्वालिटी का, अच्छी थिकनेस का, मोटाई का अगर आप लेते हो इस किसी कंपनी, कंपनी बहुत ज़्यादा है, मैं किसी के प्रमोशन नहीं करूंगा, आप गूगल पे सर्च कर लेना uv marble sheet, काफ़ी कंपनी आ जाएंगी। इसी का फ्यूचर इस समय सबसे अच्छी चल रही है। तो अगर एक दीवार पे करवाते हो, आपका 10 बाई 10 का कमरा है, एक दीवार पकड़ लो आपका 100 स्क्वायर फीट हुआ, तो आपका जो खर्चा आ जाता है, मतलब पकड़ लो 12,000 से 15,000 रुपया एक दीवार पे आपको लग जाएगा। उसमें कुछ दिक्कत, इसमें इसको, इसको एक सबसे अच्छी चीज़ ये है, लगाने में कब बहुत आसानी रहती है। आपकी सरफेस जो दीवार है प्लेन होगी, सीधा एडिजिव इसका आता है, उसको लगाया और चिपका दिया, सीधा सिर्फ चिपका दिया, कोई दिक्कत नहीं। मतलब एक दिन में पूरे 10 कमरे भी कर सकते हैं अगर 5-6 लेबर लगे होंगे तो इसका बहुत जल्दी काम होता है, वो दिक्कत नहीं है।
बाकी अगर जहां डैम्पनेस सीलन होगी, जैसे मैंने कहा, वहां निकलने के चांसेस बन जाते हैं। दूसरा, इसको आप अपनी Flooring पे यूज़ नहीं कर सकते, Flooring पे ख़राब हो जाती है, स्क्रैचेस आ सकते हैं। तो अगर Tile और UV marble sheet में आपको जाना है, खर्चे की बात करें अगर, तो जो आपको Tile है वो भी इस खर्चे में आपको एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फीट में अच्छी Tile मिल जाएगी दीवार के लिए। और लाइफ की दोनों की कंपैरिजन करते हैं Tile और इसकी UV marble sheet की, तो आपका जो लाइफ है वो Tile की ज़्यादा है as compare to UV marble sheet. UV marble sheet भी आपको दस से बीस साल निकाल देगा अगर अच्छे से उसको रखोगे। बाकी Tile आपकी तीस साल भी निकाल सकती है अगर वो निकलेगी नहीं। तो डिपेंड होता है लगाने पे और उसकी दीवार की लाइफ पे। फिर Marble की अगर बात नहीं करेंगे तो होगा, क्योंकि UV marble sheet है वो। तो Marble अगर आप दीवार पे इटालियन लगाने जाते हो, जिस लुक में आपको UV marble sheet मिल रही है उस लुक में Marble आपको काफ़ी महंगा पड़ेगा और उस लुक में Tile भी आपको काफ़ी महंगी पड़ेगी। तो लुक वाइज ये सबसे हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर मैं इसको दूंगा, क्योंकि पैटर्न इसके बहुत अच्छे हैं और जब लाइटनिंग इस पे पड़ती है ये बहुत ज़्यादा सुंदर आपका दिखता है। अगर पूरे घर में, पूरे रूम में एक अगर दस बाई दस का रूम है, आपको पूरे रूम में अगर करवानी है UV marble sheet पूरे रूम में लगवानी है, तो पचास से साठ हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है पूरी, अगर दस बाई दस का रूम है। ये हो गई हमारी UV marble sheet की बात। फिर हम बात करते हैं इसी में pvc sheets की। देखो pvc sheets क्या पैनल्स जो हो गए वो इस समय मार्केट आपको मिल जाएंगे पैंसठ रुपये पर square with material with labour आपको स्टार्ट हो जाते हैं और हंड्रेड रुपये तक अच्छी क्वालिटी के हो जाते हैं और पैटर्न्स उसमें काफ़ी ज़्यादा पैटर्न आपको मिल जाएंगे। तो अगर सस्ते की बात करें तो pvc sheets सस्ती पड़ती हैं as compare to marble sheets. और pvc sheets को हम वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं जहाँ डैम्पनेस है, जहाँ सीलन है, यहाँ प्लास्टर नहीं हुआ है, तो आप दीवार पे pvc sheets लगा सकते हो। pvc sheets का एक ड्रॉबैक है, pvc sheets के जो देखो आपको इसके पैनल्स जो रहते हैं वो थोड़ा छोटा ही होता है, मतलब दस इंच बाई आठ फुट का, मतलब लंबा दस फुट का, तो वो आपको उसके जॉइंट्स दिखते हैं, लेकिन UV marble sheets में जॉइंट्स नहीं दिखेंगे। खर्चा कम होगा इसमें, लेकिन लुक UV marble sheet की ज़्यादा आती है as compare to PVC sheets. तो ये चीज़ भी आपको देखना है, अगर आपको लुक चाहिए, पैसा का कोई दिक्कत नहीं है, तो UV marble sheet की तरफ जाओ। अगर पैसों की थोड़ा दिक्कत है कि आपको साठ से सत्तर रुपये पर स्क्वायर फीट अपनी दीवार पे खर्चा कर सकते हो, तो आप pvc sheets पे जा सकते हो। और अगर हम बात करें एक दीवार पे अगर आपको pvc sheets लगवानी है, लगा लो दस बाई दस की दीवार है आपकी, तो सात से आठ हज़ार रुपया खर्चा आता है pvc sheets का। और अगर दस बाई दस का पूरा कमरा है, आपको पूरे कमरे में वो लगवानी है, तो पकड़ लो पच्चीस पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार रुपये आपका खर्चा आएगा। वैसे ही UV marble sheet में काफ़ी खर्चा जा रहा था, मतलब डबल डबल खर्चा पड़ता है UV marble sheet का और फिर अगर मैं इसकी लाइफ की बात करूँ pvc sheets की, pvc sheets की लाइफ काफ़ी ज़्यादा है, आप इसको 15 से 20 साल रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। और अगर आपको लगता है कि इसको दूसरी जगह लेने शिफ्ट करना है तो निकल भी सकते हैं, कुछ पैनल टूटेंगे लेकिन आपके शिफ्ट हो जाएंगे। लेकिन uv marble sheet एक बार चिपका दी वो नहीं निकलेगी, अगर ख़राब हुई तो पूरी की पूरी शीट आपको निकालनी पड़ेगी। लेकिन pvc sheets में ये होगा, एक पैनल ख़राब हुआ दूसरा पैनल चिपका सकते हो। लेकिन एक चीज़ ध्यान देना, जब भी पीवीसी पैनल लगवाओगे तो आपको जो स्क्रू यूज़ करने हैं वो अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। अगर स्क्रू अच्छी क्वालिटी के नहीं होंगे तो वो भी पीवीसी पैनल थोड़े टाइम बाद निकल सकते हैं। लेकिन पीवीसी पैनल का एक और दिक्कत है कि उनको अगर कोई बच्चा है या कुछ भी शार्प टूल लगा तो वहाँ वो ख़राब हो सकता है। लेकिन uv marble sheet में इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता, अगर थिकनेस ज़्यादा है तो ज़्यादा इतना इफेक्ट उस पर नहीं पड़ेगा। एक दोनों का ड्रॉबैक्स ये हैं कि एक बार आपने दीवार पे लगा दिया तो फिर देखो पेंट का ये होता है कि थोड़े थोड़े टाइम बाद पेंट कर सकते हो, कलर चेंज हो जाएगा। तो लेकिन इनमें ये है कि एक बार लगवा दिया तो 10 से 15 साल तो रुकना ही पड़ेगा आपको। तो ये चीज़ भी इनका ड्रॉबैक्स एक है। अभी मैं बात करूं आपको अगर सबसे सस्ता uv marble sheet लेना है या pvc sheets लेनी है तो इसमें आपको सबसे सस्ता मिलेंगे फैक्ट्रीज में, वो पता है। और फैक्ट्रीज के नंबर वगैरह कहाँ से मिलते हैं? यूट्यूब से मिल जाएंगे, गूगल से मिल जाएंगे। जब फैक्ट्रीज के नंबर मिल गए तो आप बल्क में वहाँ से उठाओगे तो काफ़ी सस्ता पड़ जाता है यार। जैसे मैंने पीवीसी शीट बोला आपको पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट मिल रही है, तो वो आप अगर फैक्ट्री वगैरह से लेते हो तो आपको वो 40 से 45 50 रुपये पर स्क्वायर फीट में पूरा कंप्लीट हो जाता है। वैसे uv marble sheet अगर फैक्ट्री से उठाते हो तो 80 से 90 रुपये पर स्क्वायर फीट में भी आपका काम हो सकता है, क्योंकि फैक्ट्री में। लेकिन ये होगा कि आपको वहाँ से बल्क में उठाना पड़ेगा। तो एंड में अगर कंपैरिजन करूं तो अगर आपका खर्चा कम है, मतलब पैसे थोड़े कम है, थोड़ा बजट कम है, तो आप pvc sheets जा सकते हो, क्योंकि आपको वो पड़ेगी लमसम पचहत्तर रुपये पर स्क्वायर फीट। लेकिन अगर आपको लुक भी चाहिए और खर्चे का भी कोई दिक्कत नहीं है तो uv marble sheet बहुत ज़्यादा सुंदर दिखती है। बस ध्यान रखना है सीलन वाली दीवार नहीं हो और प्लास्टर हुआ होना चाहिए, अंडुलेशन उसमें नहीं होनी चाहिए। एक और चीज़ है, जब uv marble sheet आपने लगवा दी तो आपको लगता है कि दस पंद्रह साल बाद चेंज करना है, तो उस पर वॉलपेपर चिपका सकते हो। एक अच्छी चीज़ ये है कि uv marble sheet पे आप बाद में वॉलपेपर चिपका दो, वो और ज़्यादा सस्ता पड़ जाता है, तो पैटर्न उससे चेंज हो जाएगा। लेकिन पीवीसी शीट पे वॉलपेपर इजीली नहीं चिपकता, तो वो दिक्कत भी रहती है। तो ये आपको आइडिया लग गया होगा। तो अगर कोई कम, कोई वीडियो और चाहिए इस पर कमेंट करना, जो भी डाउट होगा वो क्लियर कर दूंगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा लो यार।